हेलो दोस्तों वेलकम बैग टो बाई के स्पेर मार्केट इस्टोर मैं विसा लिए दो फिर से आगे हो एक नए वीडियो के साथ और नए नॉलेज के साथ तो दोस्तों आज की वीडियो में यह है हमारे पास केज़ेट 30 version 2 new model है इसमें यह देख सकते है यह original है और यह copy है यह दोनों में आपको मैं difference बताने वाला हो कैसे कैसे identify कर सकते है क्या क्या difference है दोनों के बीच में जिससे आप लोगों को idea हो सकते है कि original और copy में क्या difference होता है में मोटू यह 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 वीडियो बनाने का तो चलिए दोस्तों टा अब दोनों में बहुत चीज़े difference है लेकिन मैं आपको धीरे धीरे बताता है एक एक चीज़े तो आपको समझेगा सबसे पहला देख लीजे यह box का color change है अगर आपको वीडियो में दिखता होगा तो यह light blue है और यह blue से थोड़ा ज्यादा dark blue है first thing second सबसे बड़ा difference एजग ह है यहां पर यहां पर लिव एजग है ओके एजग अभी नहीं आती लिव एजग है और लिव एजग में भी copy in future आएगा तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा कैसा क्या है यह अब इसमें इसका देख सकते हैं यहां पर जो यह branding दिया गया है यह branding में भी difference है इसका light color है इसक कुछ भी सेम नहीं है कुछ ही शेप से box packing आते हैं देख सकते हैं बाकि सब सेम हैं दोनों का सब कुछ मैं तो बहुत वीडियो में बोलता हूं कि एजग के नाम से अगर आपको बहुत प्रोडेक्ट मिल रहा है तो ना ले क्योंकि एजग को discontinue होके बहुत टाइम हो गया कि एजग का ही ब्रेंडिंग आता है क्यों क्योंकि अब यह मतलब एकदम बोल सकते हैं मोस्ट रेंडिंग प्रोड़क्ट नहीं है स्पेसिफिक जो यूजर से होई लेते हैं तो वह साब से रहता है कंपनी ज्यादा बना दी रहेगी तो फिर लिए जब तक नहीं उनका होत पर इसके आदो नेक्श्ट प्रोड़क्शन में लिए जीजी करेंगे में इसके उपर तो यह हो गए है और यहां पर देख सकते हैं इसमें भी है यह सबसे बड़ा इसू आ जाता है इसका भी आपको सोल्यूशन में दे देता हूं तो आप बोलेंगे सर दोने जीजी है तो को ग्लो करता रहेगा यह अलग से चिपकाया गया इसके उपर अब द्यान से देखेंगे यह देखिए आपको यहां पर एज जीजी के नीचे देखिए डार्क ब्लैक कलर का दिख रहा है इससे चिपकाया गया है यह पता चल रहा है बाकी अब देख सकते हैं बाकी पूरा एक दम डिक्टू सेम है कि कोपी करने वाले भी दिमाग लागा के बनाते हैं तो इस सबसे कोई पकड़ना पाए करके बहुत सेलर्स को पता भी नहीं रहता बीचारे वह भी सेल करते औरिजिनल बोलके तो भी वह भी इस हो आ जाता है इसमें टोटल तीन मोड साते हैं वाइ सोके फ्लेश करेगा थर्ड मोड के अंदर तो यह कुछ इस टाइब से इसका देख सकते हैं आपको यह तक डेम हो देता हुआ मैं आपको आपको ग्रस्ती कि यस एक है देया वाइट यह यलो ॰ह जो थार्ड मेर्ण इंड वाइट किया नीकिर बंद शुक्ष्ट लेकिर बंद चलू बरेहंगे यलो फ्लैस करते कि यह नियूरोन स्की्षट कि अच्छ true बूल सकते ना कोई स्पेसिफिक यूजर है इसका तो वह सबसे सबसे बेस्ट है यह काम आता है इसमें आप मोट्स मिलते हैं लाइक यह इसको आप कर सकते हैं इसको खीचेंगे तो यह कम जादा होता इसका जो पहला आप नॉर्मल रखेंगे तो बड़ा सेप में गिरेगा ज इसके पॉइंट पर आपको फोकस करना तो इसके लिए बेस्ट होता है बहुत राइडर्स लेते हैं जो प्रो राइडर्स है वह तो लेते हैं यह डिए क्लेते हैं बाकि नॉर्मल राइडर्स तो नहीं पसंद करते रहे चीज़ को तो दोस्तो जितना भी मुझे नॉलेज था मैंने आप लोगों को बता दिया और मैं यहां तक समझता हूँ कि अगर आप ये वीडियो देख लेंगे तो में भी कोई आपको कॉपी प्रोड़ेक्ट नहीं सेल कर सकता है इतना तो नॉलेज आप लोगों को हो जाएगा तो ये सब पुरा नॉलेज के लेट करने में बहुत रिसर्च करना वड़ता है और बहुत टाइम लगता है और जो जो कॉपी प्रोड़ेक्ट है वो भी मुझे कोई एक सेलर ने दे दिया है और डिपेंड करता है कि मतलब आप लोग कौन से सेलर से ले रहे हैं उसको कितना न मार्केड में बहुत ज्यादा है उपर नीचे है तो अपने को मतलब जरूरी है तो इसका ये वीडियो बनाने का में मोटल वही था कि आप लोगों को नॉलेज मिलना चाहिए तो चली दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसी नेस्ट इंट्रेस्टिंग वीडियो में जैहिन वंदे मा कि आपरों